तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसको हम लोग करते हैं। इसमें क्या है कि हमें एरिया ऑफ पैराबोलिक जो कर्व है उसका हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है ना। एरिया मतलब ये हुआ कि ये जो रीजन है, I want to calculate this region, ये यहाँ पे यहाँ ये जो है डॉट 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 यहाँ पूरा कर देता हूँ। तो ये जो पूरी एरिया है, ये वाली पूरी एरिया, ये हमें कैलकुलेशन करनी है। ये रीजन, ये एरिया पैराबोलिक कर्व है, ये एक parabola है जिसका इक्वेशन यहाँ पे दिया हुआ है, this parabola curve y is equal to k x square, ठीक है ना। तो y is equal to k x square का parabola है और मुझे ये एरिया कैलकुलेट करनी है। तो इस एरिया के कैलकुलेशन के लिए एक काम करते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ से मैं इस रीजन का, यहाँ से मैं आ, एक डिफरेंशियल एलिमेंट ले लेता हूँ। ये वाली मेरी डिफरेंशियल एलिमेंट है, यहाँ से y distance पे जाके, ठीक है ना, यहाँ पर लिमिट जाएगी y की, y equal to zero और y की लिमिट यहाँ तक y जाएगा, ठीक है ना। तो y की वैल्यू यहाँ से y1 तक जाएगा, क्योंकि इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा वाई वन, ठीक है ना। तो ये अपनी लिमिट जाएगी y, ये टॉप पॉइंट पे यहाँ पर y की वैल्यू वाई वन ले लिया हूँ और यहाँ पर ज़ीरो। तो ये जो डिफरेंशियल एलिमेंट तुम्हें दिख रहा है, अगर इस, इसका एरिया निकालोगे, इसकी कुछ थिकनेस होगी डी एक्स, ठीक है। तो इसकी कुछ थिकनेस होगी डी एक्स, थिकनेस का ये एलिमेंट है और ये है डी वाई, और इसकी जो ये वाली जो लेंथ है वो एक्स होगी। तो इसकी स्मॉल एरिया आ जाएगी, स्मॉल एरिया वो आ जाएगी यहाँ से डी ए, that is यहाँ से एक्स डी वाई। लेकिन जो integration है इक्वेशन नंबर फर्स्ट, वो एक्स में अपना integration, वाई में integration हो रहा, तो जो एक्स की वैल्यू है मैं वाई के टर्म में लिखूंगा, तो there must be some mathematical relation. यहाँ पे दिया हुआ था y is equal to general equation parabola का के एक्स स्क्वायर, तो इससे मुझे x की जो वैल्यू मिल जाएगी, यहाँ से x की जो वैल्यू मिल जाएगी प्लस माइनस यहाँ से y अपॉन के अंडर रूट, ठीक है ना। तो मैं फर्स्ट कोऑर्डिनेट में हूँ, तो मैं y की वैल्यू, मैं अभी मैं इसका एरिया, ये पूरा एरिया निकाल रहा हूँ, फिर मैं दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये पूरा एरिया आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ से जो एरिया डी ए आ जाएगा वो आ जाएगा x की value y upon k under root that is d y. तो जो टोटल एरिया होगा, यहाँ से देखोगे टोटल एरिया अपना ए आ जाएगा, उसकी जो वैल्यू होगी integration of D A और यहाँ से integration of y upon k under root और यहाँ से डी वाई, ठीक है ना। तो यहाँ से जो y की लिमिट जाएगी y equal to zero से y equal to y one, ठीक है ना, y जो y की वैल्यू है वो वाई वन तक जाएगी।
समझ रहे यहाँ से जो y की वैल्यू है वो वाई वन तक जाएगी। ऊपर देखो यहाँ से y की लिमिट, इस लाइन पे y की लिमिट ज़ीरो थी और जब जैसे जैसे y बढ़ेगी वाई वन ये। तो यहाँ से जो अपना मतलब आ जाएगा टोटल area parabola, यहाँ से दो से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक ना? टोटल एरिया मतलब मतलब ये एरिया ए डैश है तो total area two times A dash हो जाएगा, ठीक है? This is the total area A, क्योंकि राइट हाफ़ का निकाला हूँ तो उतना ही जो है लेफ़्ट हाफ़ का भी होगा, समझ में आ गया। तो यहाँ से तुम इसको फर्दर सॉल्व कर लो, यहाँ से टू से मल्टीप्लाई गए तो टू अंडर रूट के कांस्टेंट यहाँ से बाहर आ गया और y under root d y बच गया और इसका integration हो गया ज़ीरो से वाई वन। बस इसको सॉल्व कर लो तो टू अंडर रूट के और y की पावर वाला रूल लगा दो तो one by two plus one और यहाँ से one by two plus one और यहाँ से लिमिट गया ज़ीरो से वाई वन, ठीक है। तो अब इसको जो फर्दर सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा फोर अपान यहाँ से थ्री अंडर रूट के और यहाँ से y की वैल्यू थ्री बाई टू और यहाँ से लिमिट जाएगा ज़ीरो से वाई वन, समझ रहे ना। तो ये थ्री बाई टू नीचे रह गया और वो ऊपर चला गया। तो यहाँ से फाइनली अगर वैल्यू डालोगे तो four upon three under root के और यहाँ से जो वाई वन है वो यहाँ से थ्री बाई टू और यहाँ से वाई वन की value zero three by two limit रख दिया। I hope किया सबको आता होगा। तो फाइनली जो टोटल एरिया ये आ जाएगा वो आ जाएगा four by three under root के, यहाँ से समझ में आ रहा आप लोगों को, यहाँ से वाई वन की पावर थ्री बाई टू। तो this is the area of the paraboloid parabola जो वो जो फाइनली डिसाइड करेगा यहाँ से, समझ रहे हो आप, फाइनली जो डिसीजन होगा वो डिसाइड करेगा कांस्टेंट के कि एरिया कितना आएगा, ठीक ना। एक बार रीचेकिंग यहाँ से हम कर लेते हैं और ठीक है सब कुछ।